दोस्तों, ईवीएम हमारे देश का एक ऐसा नाम बन गया है जिस पर कभी भी कोई भी उंगली उठाकर चला जाता है। इतनी बदनाम तो हमारे देश में मुन्नी नहीं थी जितना बदनाम ईवीएम हो चुका है। हालांकि हिमाचल और तेलंगाना जीतने के बाद कांग्रेस भले ही ईवीएम पर चुप है, पर चंडीगढ़ मेयर इलेक्शन हारने के बाद आम आदमी पार्टी बौराई घूम रही है। हालांकि चंडीगढ़ के मेयर इलेक्शन ईवीएम से नहीं हुए थे, उसके बाद भी ये लोग जबरदस्ती ईवीएम का और चंडीगढ़ मेयर इलेक्शन का कनेक्शन बिठाने में घुसे पड़े हैं। आज डिबेट में भी जब आम आदमी पार्टी के एक चमचे ने, Kejriwal के एक चमचे ने ईवीएम पर सवाल उठाया तो शहजाद और बाकी पैनलिस्ट ने उसकी बोलती बंद कर दी। कैसे और क्या कुछ हुआ आज की डिबेट में, चलिए देखते हैं।
जब भी, जब भी देश के अंदर लोकतंत्र का, जनतंत्र का माहौल बनाया जाता है तो निश्चित रूप से किसी न किसी को सड़क पे आना पड़ता है, जनता की अदालत में आना पड़ता है। और उसी को लेकर जो चंडीगढ़ के अंदर मेयर का चुनाव हुआ, जिसमें आपने कहा कि ईवीएम से भी भाजपा जीत गई, ईवीएम से भी मोदी जीत गए, आपने कैसे कह दिया वो जीत गए? आप बताइए, 20 वोट थे इंडिया गठबंधन के पास और उनके पास 16 वोट थे। 20 वोट पड़े इंडिया गठबंधन को, 16 वोट पड़े बीजेपी को। कौन जीता? इंडिया गठबंधन जीता। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद यह हुआ कि बीजेपी ने इंडिया गठबंधन के 8 वोटों को कैंसिल कराकर जबरन अपना मेयर बना दिया। तो इसको जीत नहीं कहते हैं, इसको सिस्टम का दुरुपयोग करना, तानाशाही करना, तंत्र को बचाने की है।
अच्छा, अगर ईवीएम से होता है तो ईवीएम हैक है। सबसे पहले था 14 के बाद भाई ये तो मोबाइल फोन से हो जाता है, फिर आया सैटेलाइट फोन से होता है, फिर आया सॉफ्टवेयर से होता है, फिर आया कि भैया मतलब इजरायली सॉफ्टवेयर डालने से होता है, फिर आया भैया कि मतलब अमेरिकी सॉफ्टवेयर है, जापानी सॉफ्टवेयर है, चीनी सॉफ्टवेयर है, वो सब हो गया, वो खत्म हुआ। अगर अब बैलेट से होता है तो आदमी गलत है, पेपर पे गलत साइन हो गया, तो फिर हो कैसे इलेक्शन, हो कैसे आप बताइए? कोई आपके पास कोई तकनीक है तो बता दीजिए,
तरीका बताओ भाई,
अरे मैं क्या बताऊं, मैं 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 क्या बताऊं, मैं क्या बताऊं?
क्या ही बताएगा बेचारा,
प्लीज बता दीजिए।
नहीं, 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 देखिए मेरी बात सुनिए।
ईवीएम से नहीं हो, बैलेट से नहीं हो तो कैसे हो दादा?
नहीं, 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 बिल्कुल ऐसा नहीं, नहीं, ऐसा नहीं है।
कैसे।
आप भी तो विधायक हैं, आप भी तो इलेक्शन लड़ते हैं, कैसे हो बता दीजिए।
देखिए, देखिए, देखिए ऐश्वर्य भाई, आप तो बहुत वरिष्ठ, आप तो, आप तो बहुत वरिष्ठ पत्रकार हैं, आपको तो इस तरह की बात नहीं करनी चाहिए। आप इसका मतलब ये है कि अगर बैलेट से होगा तो आप चोरी कर लोगे बैलेट के अंदर?
अरे मैं तो पूछ रहा हूं, इसमें वरिष्ठता क्या करनी है? अरे मेरे से भी वरिष्ठ बैठे हैं विजय जी, उनसे पूछो।
आप, आप नहीं, नहीं, आप अगर बैलेट से चुनाव होगा तो आप दादागिरी करके बैलेट नहीं, पहले नहीं, आप बैलेट, मतलब मैं कह रहा हूं कि अगर बैलेट से चुनाव होगा तो उसमें सवाल ना खड़े करें।
आप बोलिए, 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 कैरी ऑन।
अगर कोई तानाशाही से, अगर प्रेसिडेंट ऑफिसर किसी का, ये इसमें सबको जानने का हक है भाई कि मेरे वोट को कैंसिल क्यों किया गया।
ओके, कमिंग सर,
8 के 8 वोट डाल, क्या, क्या केवल इंडिया गठबंधन के लोगों ने गलत डाले? मतलब भाजपा वालों को वोट डालना सवाता था, उनको वोट डालना नहीं आता था जो इंडिया गठबंधन के थे।
ओके, ठीक है, पॉइंट ठीक है कुलदीप,
तो ये तो देश के सामने स्पष्ट है। और दूसरी बात, आप ईवीएम की कही, अगर देश की विपक्षी पार्टियों को ईवीएम पे डाउट है तो ऐसा मोदी जी का ईवीएम से क्या प्रेम है, उनका ऐसा क्या मोहब्बत ईवीएम के साथ है?
थर्टी मोर सेकंड। हाँ शहजाद, अनुराग जी आ रहा हूं, विजय जी आ रहा हूं।
देखिए, सबसे पहले इनके पूरे गठबंधन का एक नारा बन चुका है कि भ्रष्टाचार मेरा शिष्टाचार, मैं करूंगा अकूट भ्रष्टाचार, कोई पकड़ेगा तो चिल्लाऊंगा अत्याचार और खेलूंगा विक्टिमहुड कार्ड।
क्या
और एबीसीडी मॉडल है, ये वर्णमाला है भ्रष्टाचार की। ए फॉर अटैक ईडी, ये कौन किया? शाहजहां टीएमसी से। बी फॉर भाग जाओ, ये कौन किया? हेमंत सोरेन, अब 5 दिन की रिमांड मिली है। सी फॉर छुप जाओ, Kejriwal जी। और डी फॉर डाइवर्ट करो, ये भी Kejriwal जी, और ड्रामा और धरना भी। और वैसे ये धरना क्या है? ये भ्रष्टाचार का शक्ति प्रदर्शन है।
अब मैं इनसे पूछना चाहता हूँ, लालू जी के मामले में कोई if and but की संभावना है? वो तो कन्विक्टेड है। पवन मुड़ी के मामले में कोई if and but की संभावना है? जेएमएम में तो पहले से केस चलते हुए, मैं आ रहा हूँ चंडीगढ़ पे भी आ रहा हूँ, बीस तीस सेकंड पहले अपना preface देके तो मुद्दे पे आऊंगा ना।
नहीं, वो चंडीगढ़ की बात कर रहे हैं आप, चंडीगढ़ में आराम से, आराम से, please take your time, take your time boss, take your time.
हाँ, तो लालू प्रसाद यादव हो, जेएमएम हो, ये तो सारे लोग अमित शाह जी और मोदी जी के आने से पहले कन्विक्ट होने वाली श्रेणी में है। अच्छा, विद्वेष की भावना बताइए, सुप्रीम कोर्ट ने तीन सौ अड़तीस करोड़ का मनी ट्रेल भी बोला, मनीष सिसोदिया को बेल डिनाई किया, मनीष सिसोदिया के अलावा संजय सिंह हाईकोर्ट तक गए, उधर भी बेल डिनाई हुई, और विजय नायर एक साल से जेल में, और आपकी नई नई ली दोस्त बनी हुई पार्टी।
ये शराब का मामला है, ये शिक्षा का मामला नहीं है।
सुप्रिया श्रीनेत।
शराब की बात हो रही है, शिक्षा पर छुपने का काम मत कीजिए।
ये तो सुप्रिया श्रीनेत स्वयं बोल रही है, इसलिए तो कांग्रेस पार्टी आती नहीं है, बात करती नहीं है डिबेट्स में। अब आते हैं कि ईवीएम पर। देखिए, अब पता है क्या है कि मेंटल इंबैलेंस होता है तो अलग अलग स्टेजेस होते हैं कि भाई थोड़ा है या पूरा है या कंप्लीटली गॉन।
अच्छा जी,
तो इसी प्रकार से अब ये कुछ अलग अलग स्टेज भी है लोकतंत्र के प्रति घृणा करने के। कुछ लोग जो थोड़ा बहुत घृणा करते हैं वो बैलेट पेपर पर सवाल उठाते हैं, कुछ लोग थोड़ा ज्यादा आ जाते हैं तो ईवीएम पर सवाल उठाते हैं, बोलते हैं मोदी जी को ईवीएम से प्रेम है, भाई पंजाब दिल्ली की सरकार को वापस कर दो, बोल दो कि ईवीएम से नहीं बैलेट पेपर से कराना है। और कुछ लोग जो अति हो जाते हैं जैसे कांग्रेसी, वो तो जनता पे ही सीधा टूट पड़ते हैं, उन्होंने तो कहा है ना जनता राक्षस है। अब ये कौन से स्टेज पे आप समझ लीजिए
रणदीप सुरजेवाला ने स्टेज पर चढ़कर जनता से कहा था कि तुम लोग राक्षस हो जो मोदी को वोट करते हो। रणदीप सुरजेवाला कांग्रेस का ऑफिशियल प्रवक्ता है ना, शर्म की बात,
और कौन से स्टेज में जाने वाले हैं कुछ दिनों के बाद, वो भी आप समझ लीजिए। अब इन्होंने कहा कि देखिए वोट जो है वो गलत तरीका आता है क्या देने का। मान्यवर, यहां पर विजय त्रिवेदी जी बैठे, मैं बहुत खुश हूं, आज खुश इसलिए हूं।
Vijay ji, Vijay ji also please. हाँ thank you.
विजय त्रिवेदी जी बताइए जरा, हरियाणा में चुनाव एक महा एक बड़े से उद्योगपति का बनाम कोई और, और उसमें कांग्रेस ने दस वोट से ज्यादा अपने वोट इनवैलिडेट कराए थे, उसमें सुरजेवाला भी शामिल था। इसीलिए मैं कहता हूं जो आपने किया है ना राहुल के साथ कि राहुल नहीं बन सकते, खड़गे जी को बना दो, फिर उसके बाद आपने कहा एक थी कांग्रेस, भाई कांग्रेस इतनी सयानी पार्टी है, सूद समेत बदला ले लिया, और वैसे ये मामला हाईकोर्ट में है। आपको क्या हाईकोर्ट पे भरोसा नहीं है? हाईकोर्ट के पास सारे वीडियोस भी है, सारी चीजें, उसका फैसला हो जाएगा।
आ रहा हूं कुलदीप जी, रिलैक्स। ओके शहजाद,
परंतु जिस बात का फैसला हो चुका है लालू जी की कन्विक्शन पर, एक वाक्य बोल दीजिए कि लालू करप्ट है, एक वाक्य।
ओके शहजाद, तो नहीं बोलेंगे। ये
नहीं बोल पाएंगे।
नहीं, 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 ये नहीं हो सकता।
पिछले छह महीने के डिबेट्स में तो मैंने देखा है शहजाद वो नहीं बोलते, रिलैक्स। लेकिन विजय जी, आपने आम आदमी पार्टी को भी सुना, आम आदमी पार्टी बोल रही है भाई पंजाब में पूरी तरह गलत हुआ, पंजाब में आप लोग मसल पावर यूज कर रहे हैं, पॉलिटिकल पावर यूज कर रहे हैं, और ईवीएम पे तो हमें है नहीं भरोसा। तो सर आपके पास कोई तरीका हो जैसे हो जाए इलेक्शन तो बता दीजिए सर।
जैसे आपने जिक्र किया कि ईवीएम को लेकर तो इलेक्शन कमीशन ने भी कई बार इस बात पर चर्चा कर दी है और जितने उनके एक्सपर्ट्स थे और सभी पार्टीज को बुलाकर भी उसने कर दिया, लेकिन ईवीएम पे भरोसा नहीं है तो बहुत मेरे को हैरानी है कि दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सबसे ज़्यादा विधायकों वाली सरकार रही, वो भी शायद ईवीएम से ही बनी है, पंजाब में भी बनी है, अभी तेलंगाना में कांग्रेस की बनी है, कर्नाटक में कांग्रेस की बनी है जहां बीजेपी की सरकार थी, हिमाचल में बीजेपी की सरकार थी, वहां कांग्रेस की सरकार बनी है।
सर तो ओपन किया था सर, सर बिल्कुल बनी है,
हैं? ये, ये क्या सुन रहा हूं मैं?
ये जो सरकारें बन रही हैं क्या ये ईवीएम के थ्रू नहीं बन रही? इसका मतलब मैं बार बार कहता हूं कि ईवीएम पर भरोसा नहीं, ये जनता पर अविश्वास।
बन रही सर। ये खुद आम आदमी पार्टी सर पंजाब में जीती, कैसे जीती?
वही मैंने पंजाब का तो जिक्र किया ना, पंजाब में
ईवीएम से जीती। दिल्ली में अगर ये, दिल्ली में अगर ये कांग्रेस को हराते, बीजेपी को हराते, शहजाद को दिल्ली के इलेक्शन में हराते हैं, वहां भी तो सर मतलब ईवीएम होती है, वहां पे नथिंग
बीजेपी पर ईवीएम होती है ना, तो इसका मतलब आप जनता पर अविश्वास कर रहे हैं, ये ईवीएम पर अविश्वास नहीं, ये हमारे डेमोक्रेटिक सिस्टम पर अविश्वास है। हमने देखा है कि हमने तो बैलेट पेपर से भी वोट डाले ही हैं हमेशा, तो उसमें ज्यादा होता था कि भाई
जी।
मतलब उसमें चीटिंग का ज्यादा एक ऑप्शन रहता था, तरीका रहता था।
आपने कर लिया है, बूथ कैप्चरिंग वाली के चांसेस ज्यादा थे। यहाँ ईवीएम में तो कोई ऐसा चांस ही नहीं है, वो
गांवों में मसल पावर यूज हो रही है, कुछ हो रही है, फिर सेंट्रल फोर्सेस आती थी।
बंगाल के पंचायती चुनाव,
वो बहुत कम हुआ है अब जी, तो वो उस समय ज्यादा होता था जी।
हम लोगों को आप लोग कवर करने भेजते थे सर, हम सारे चैनल के रिपोर्टर्स जाते कवर करके आते थे, देखते थे कि बूथ बूथ कैप्चर हो गया।
बंगाल के पंचायती चुनाव में आपके रिपब्लिक बांग्ला पे मैंने देखा आपके बूथ के डिब्बे लेकर भाग गए।
हमें पता है ना कैसे अटैक होता।
अच्छा मुझे बताइए, कभी फोन खराब, मोबाइल फोन खराब हो तो टेलीफोन लैंडलाइन पे आ जाएंगे क्या आप?
सत्तर में
अब लैंडलाइन लेकर घूमने लगेंगे कुलदीप जी। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं, वैसे तो ईवीएम पे कोई सवाल ही नहीं है। अगर ईवीएम पे सवाल है तो बोलिए दिल्ली सरकार से मैं इस्तीफा दे रहा हूं, पंजाब की सरकार से इस्तीफा
कुलदीप जी, कुलदीप जी जवाब दीजिए, कुलदीप जी
सत्तर में से सड़सठ,
दे रहा हूं, बैलेट से कराओ।
जवाब।
सत्तर में से सड़सठ एमएलए जिस पार्टी के आ जाए वो ईवीएम पर भरोसा नहीं करे तो फिर तो उसे रहना ही नहीं चाहिए सरकार।
सही बात है, 70 में से 67 विधानसभा सीटें जीतने के बाद अगर कोई पार्टी सरकार बना ले और उसके बाद भी अगर वो ईवीएम पर सवाल उठाए उस ईवीएम पर जिससे उसकी सरकार बनी है, तो फिर ऐसी पार्टी को या तो डूब कर मर जाना चाहिए या फिर अपनी सरकार से इस्तीफा दे देनी चाहिए। और ये लोग तो एक नहीं बल्कि दो राज्यों में चुनकर आए हैं, वो भी इसी ईवीएम के सहारे। और अभी फिर से ये लोकसभा इलेक्शन से पहले ईवीएम का रोना धोना शुरू कर चुके हैं, क्योंकि इन्हें पता है लोकसभा में इन्हें कोई भी नहीं पूछता। बाकी आप इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक गुड बाय, नमस्कार, जय हिंद।